Hello दोस्तों दोस्तों सोनी लिव पर कॉलेज रोमांस का सीजन फोर स्ट्रीम हो गया है। टोटल पांच एपिसोड है पहले की तरह ही, और सभी एपिसोड्स की लेंथ लगभग आधा आधा घंटा है। मैंने पांचों के पांचों एपिसोड देखकर कंप्लीट किया एंड ये शो कंप्लीट हो गया है, कंक्लूड हो गया है, अब कुछ भी नहीं बचा यहाँ पर आगे के लिए। एंड यार मैं आपको पहले ही बता दूं कि ठीक ठाक था शो, सीजन फोर ठीक ठाक था, लेकिन कॉन्सेप्ट के नाम पर, कहानी के नाम पर कुछ भी ऐसा नहीं था जो आपने मतलब पहले देखा ना हो या कुछ बहुत नया हो गया हो, कुछ बहुत आउट ऑफ the box हो गया हो, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो गया हो, कुछ भी नहीं हुआ। वही सेम टिपिकल सी कहानी यहाँ पर है, वही तीन चार दोस्त हैं, सबके बीच के बॉन्ड है, दोस्ती है, यारी दोस्ती, फन है एंड ड्रामा मसाला एंड कुछ अप्स एंड डाउन्स हैं, तो वही है, मतलब वही टिपिकल सी कहानी चलती हुई आ रही है इस शो की, जो अब आगे ख़त्म हो गया। एंड सीज़न थ्री और सीज़न फोर की जो सबसे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट मुझे लगी मेरे मुताबिक वो ये है कि यहाँ पर ट्रिपी नहीं है, वो गायब रहता है। मतलब सीज़न टू के अंत में जाके सीज़न थ्री से उसका कोई अता पता नहीं है। एक रीज़न दे दिया था सीज़न थ्री में कि वो इस इस वजह से वो गायब हो गया, चला गया, एंड सीज़न फोर में वो आता है। आपने ट्रेलर में भी देखा होगा उसको आते हुए, एंड दस मिनट के लिए भी वो आया एंड कंप्लीट, ख़त्म, ओवर। तो ये है, मतलब पांच एपिसोड थे। हाँ, अब चीज़ अच्छी यहाँ पर ये है कि इन, इन कैरेक्टर्स के बीच की जो केमिस्ट्री है, जो ड्रामा है, जो फन है, जो मसाला है, जो ट्रीटमेंट है इस शो का, वो अच्छा है, आपको बांध कर रखेगा, एंगेज करके रखेगा। मुझे बोरियत नहीं लगी ज़रा भी, एंड आधे आधे घंटे की लेंथ है जो ज़्यादा फील भी नहीं होती। लेकिन हाँ, मतलब कुछ भी बहुत नया नहीं हुआ कॉन्सेप्ट के नाम पर। आप ये नहीं कह पाओगे कि आज मैंने कुछ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस किया, मैंने कुछ बहुत नया बहुत अच्छा देखा, तो भाई वो नहीं कह पाओगे आप। एंड यहाँ पर जो हर एपिसोड में एक अलग ही टॉपिक चलता है। वैसे तो शो, शो की जो कहानी है मतलब शुरू से लेकर आखिर तक चलती हुई आ रही है, साथ ही साथ कवर किया गया है सब कुछ, लेकिन हर एपिसोड में एक अलग ही टॉपिक छेड़ा गया है। मतलब जैसे कि चौथे सीज़न का जो पहला एपिसोड था, मतलब नायरा की और बग्गा की जो टूटी हुई है, फिर दोनों उसके जो फ्रेंड हैं डीपी है और करण है, वो दोनों भंड हो जाते हैं। प्रिंसिपल के ऑफिस में जाकर ड्रामा होता है, बाहर जाके ये लोग पहुंच जाते हैं एंड बग्गा कहता है कि ये अभी भी भंड है। जब वो डीपी अनाउंसमेंट कर रही होती है, मतलब भंड होके वो कुछ भी बोल रही, तो वहाँ पे थोड़ी हंसी है। लेकिन इस बार मुझे कॉमेडी का जो तड़का था वो कम देखने को मिला, उतनी ज़्यादा मुझे हंसी नहीं आई। एंड जो चौथे एपिसोड में जब वो कालरा को कहता है, वो जो बंदी आई थी जो मतलब उन लोगों को प्लेसमेंट के लिए जो आई थी वहाँ पर कॉलेज में, तो बग्गा उसको कहता है कि भैया मैडम आपकी ये कमज़ोर कड़ी है, मुझको चिपका रहे हो, मुझे पता है दीदी ऊपर से थोड़ी ढीली है। तो वहाँ पे थोड़ी हंसी आई। तो दो तीन ही मोमेंट थे जब आपको थोड़ी हंसी आ सकती है, लेकिन उसके अलावा मतलब उतना उतना कुछ भी बहुत बड़ा नहीं हो गया है यहाँ पर। कॉन्सेप्ट के नाम पर, कहानी के नाम पर, ड्रामे के नाम पर, मसाले के नाम पर, एंड कोई भी इंटेंसिटी एक्साइटमेंट नहीं है। हाँ, ड्रामा जो है वो इंटरेस्टिंग, आप ईजिली इन्वेस्ट हो जाओगे, कनेक्टेड रहोगे एंड एंगेजिंग तो है ही। तो भाई यही है, मतलब कुछ भी बहुत नया नहीं हुआ यहाँ पर। तो जो भी था ठीक ठाक ही था, मतलब कुछ भी बहुत बड़ा मुझे देखने को नहीं मिला। एंड यार टीवीएफ की हमने शोज देखी हैं, फॉर एग्जांपल एस्पायरेंट्स है, एस के सर की क्लास अभी चल रहा है, एक संदीप भैया है, टीवीएफ का कोटा फैक्ट्री है, इस तरह के शोज हैं जिनको बार बार देखने का मन करता है। लेकिन टीवीएफ वहीं इस तरह के शोज भी बनाता है जिसमें मतलब कोई सरप्राइज ही नहीं है, कहानी में कुछ भी बहुत खास नहीं है। ये सारे के सारे दोस्त हैं, स्कूल में कॉलेज में अपनी फन है, मेमोरीज बनाते हैं, प्यार मोहब्बत है, दोस्ती है, फ्रेंडशिप है, एंड वो सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो भाई यही है, मतलब कुछ भी बहुत खास नहीं है। आप देखते हुए आ रहे हैं पहला सीज़न से लेकर तीसरे सीज़न तक आपने देखे हुए हैं, तो भाई चौथे सीज़न को भी आप इजीली देख ही लोगे। लेकिन इस शो का जो सबसे मोस्ट इरिटेटिंग कैरेक्टर मुझे लगा भाई वो है वही दीपिका। उसको तो यार स्क्रीन पर झेला नहीं जाता, मतलब पता नहीं क्यों उसको रखा गया है, किस लिए रखा गया है, एंड वो उसको झेला नहीं जाता। एंड यार मतलब यहाँ पर वही है, एक दो मोमेंट और थे, मतलब एक हाँ एक चीज़ ज़रूर मुझे यहाँ पर थोड़ी अच्छी लगी, वो ये थी लास्ट एपिसोड में जब बग्गा नायरा को किस करता है गाल पे, तो नायरा यूं करके सूंघती है। एंड ऐसा ही सीन एक सीजन थ्री के अंत में भी था जो मुझे थोड़ा फनी लगा था। तो वही यही है, जो ड्रामा है, जो मसाला है, वो इंगेजिंग है, इंटरेस्टिंग है, आपको बांध कर रखेगा। एंड जो जो है यही है, तो देखना चाहें देख लें, एक टाइम पास के लिए एक ट्राई दे दें। लेकिन अगर आपने कॉलेज रोमांस का एक भी शो नहीं देखा, एक भी एपिसोड नहीं देखा, एक भी सीजन नहीं देखा, तो भाई स्किप करो, क्योंकि अब ये खत्म हो गया एंड कुछ भी बहुत बड़ा नहीं हुआ यहाँ पर। तो भाई यही है। बाकी यार मैं एक्टिंग की बात करूँ तो लगभग सभी ने अपना अपना अच्छा दिया। एंड वो जो बंदी है दीपिका है, श्रेया मेहता एंड डीपी है, उसने अपना अच्छा दिया। डीपी के कुछ मूवमेंट थे जो अच्छे लगते हैं, वो क्यूट सिंपल सी लड़की है, वही यहाँ पर है। एंड दीपिका, श्रेया मेहता, यार जैसा कि मैंने कहा उसको तो झेला नहीं जाता स्क्रीन पर। एंड बग्गा, गगन अरोरा, उसका काम बहुत अच्छा है। एंड गगन अरोरा का मुझे याद है कि सीजन थ्री के अंत में जो उसका सीन था जब वो मतलब इमोशनल हो जाता है, तो वो शॉट बेस्ट था एक्टिंग के नाम पर, बेहतरीन था। एंड वही नायरा, अपूर्वा अरोरा का भी वही है। तो एक्टिंग लगभग सभी की अच्छी, सभी की केमिस्ट्री अच्छी, काफ़ी रियलिस्टिक फील होता है, ये चीज़ मुझे यहाँ पर अच्छी लगी। एंड यहाँ पर अच्छी खासी भर भर के गालियाँ हैं। तो वही ये है, just three star out of five. आप इस शो को आपने देखा है तो लिख के बताना आप लोगों का इस शो पर क्या टेक है। एंड मुझे ठीक लगा, आफ्टर ऑल ये खत्म हुआ तो ये एक सुकून की बात है, अब ये नहीं आना है। तो ये है कॉमेडी का थोड़ा तड़का कम था, और ज़्यादा होता तो I guess और ज़्यादा मज़ा आता। सो ये है थ्री थ्री आउट ऑफ फाइव आपने देखा है, लिख के बताना आप लोगों का इस शो पर क्या टेक। एंड फैमिली के साथ तो ऑफकोर्स देख ही नहीं पाओगे। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing up, thank you.